Hello friends, welcome to सरकारी रिजल्ट अड्डा। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे पीटेट के सिलेबस और एग्जाम पैटर्न की। इसमें प्री टीचर एजुकेशन टेस्ट के बारे में आपको डिटेल में बताया जाएगा। साथ ही इसके सिलेबस के ऑफिशियल पीडीएफ को आप JobSuru डॉट कॉम से डाउनलोड कर लें, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट में पिन किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बता दें, Unacademy द्वारा all in one subscription plan launch किया जा रहा है, जिसमें आप एक Subscription लेके टेट के सभी बैचेस को एक्सेस कर सकते हैं। इसमें आपको डेली लाइव क्लासेस दी जाएंगी और सभी क्लासेस का अनलिमिटेड एक्सेस दिया जाएगा। साथ ही प्रैक्टिस टेस्ट करवाए जाएंगे और आपके कोर्स को बैच वाइज कवर किया जाएगा, पूरे सिलेबस को कवर किया जाएगा। उसके साथ ही डेडिकेटेड doubt clearing session होगा तथा लाइव टेस्ट सीरीज होंगी और आपके स्टडी मटेरियल को पीडीएफ फॉर्मेट में प्रोवाइड कराया जाएगा। तो इसके लिए आप यहाँ पर Unacademy की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट में पिन किया गया है। उसके बाद अपना प्लान सेलेक्ट करें। आप यहाँ पर प्राइस देख सकते हैं, लेकिन आप ये प्राइस ना पे करें। यहाँ पर आप SRADDA coupon code use करें और अप्लाई बटन पर क्लिक करें। आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। उसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करें और अपना प्लस Subscription ले लें, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट में पिन किया गया है। और इससे रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो इस पेपर में आपसे मेंटल एबिलिटी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टीचिंग एप्टीट्यूड और एप्टीट्यूड टेस्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, साथ ही लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें चार सेक्शन होंगे। पहले सेक्शन में आपसे मेंटल एबिलिटी से पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सारे क्वेश्चन आपके objective type multiple choice question होंगे, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन में आपको चार आंसर दिए जाएंगे, जिसमें से आपको एक सही आंसर सिलेक्ट करना होगा। तो मेंटल एबिलिटी में आपसे रीजनिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इमेजिनेशन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जजमेंट और डिसीजन मेकिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्रिएटिव थिंकिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे तथा जनरलाइजेशन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ड्राइंग इंटरफेरेंस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब बात करते हैं सेक्शन बी की, जो कि टीचिंग एप्टीट्यूड और एप्टीट्यूड टेस्ट का सेक्शन है। इसमें टोटल पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अगर टॉपिक की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड और एप्टीट्यूड टेस्ट में आपसे सोशल मैच्योरिटी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लीडरशिप से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे और प्रोफेशनल कमिटमेंट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, साथ ही इंटरपर्सनल रिलेशन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कम्युनिकेशन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे तथा अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। थर्ड सेक्शन आपका सेक्शन सी जो है, इसमें आपसे जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें आपसे पचास objective type multiple choice question पूछे जाएंगे। इसमें आपसे national current affair, international current affair के बारे में पूछा जाएगा, साथ ही इंडियन हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कल्चर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इंडिया और उसके नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में पूछा जाएगा, साथ ही भारत के महान व्यक्तित्व, पास्ट और प्रेजेंट, इन सब के बारे में पूछा जाएगा और एनवायरमेंटल अवेयरनेस के बारे में पूछा जाएगा, साथ ही नॉलेज अबाउट राजस्थान, आपसे राजस्थान के बारे में पूछा जाएगा। अब बात करते हैं सेक्शन डी की, जो कि लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी का सेक्शन है। इसमें इंग्लिश या हिंदी से पचास objective type multiple choice question पूछे जाएंगे, जिसमें वोकैबुलरी पूछी जाएगी, फंक्शनल ग्रामर पूछी जाएगी, सेंटेंस स्ट्रक्चर पूछा जाएगा और कॉम्प्रिहेंशन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें सारे क्वेश्चन पेपर आपके ऑब्जेक्टिव टाइप मल्टीपल चॉइस होंगे। प्रत्येक क्वेश्चन में आपको चार आंसर दिए जाएंगे, जिस जिसमें से आपका एक आंसर सही होगा और क्वेश्चन पेपर आपका इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में होगा। क्वेश्चन पेपर को हल करने के लिए आपको तीन घंटे का समय दिया जाएगा और प्रत्येक क्वेश्चन आपका जो है तीन नंबर का होगा। टोटल इसमें 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 600 नंबर के होंगे। तो अगर आप डिटेल में सिलेबस जानना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया और कमेंट में पिन कर दिया है। आप उस लिंक पर क्लिक करके इसके ऑफिशियल पीडीएफ को डाउनलोड कर लें। और इससे रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।